संरचना और लेंस का चयन। छायांकन में संरचना। संरचना दिखने वाले तत्वों या किसी रचना में कला के तत्वों की व्यवस्था को कहते हैं, जिससे ये किसी विषय वस्तु से अलग हो। इसको कला के सिद्धांतों के अनुसार कला के तत्वों के संगठन के रूप में भी सोचा जा सकता है। फ़ोटो रचना तकनीक की सूची। छह मुख्य तकनीकें हैं। सादगी फोटोग्राफी, सममित संतुलन, असममित संतुलन, रेडियल संतुलन, तीसरे का नियम फ्रेमिंग फोटोग्राफी। तीसरे का नियम यानी रूल ऑफ़ थर्ड्स। तीसरे का नियम एक दिशा निर्देश है जो इस तरह के डिज़ाइन, फ़िल्मों, चित्रों और तस्वीरों के रूप में दृश्य चित्र रचना की प्रक्रिया के लिए लागू होता है। दिशा निर्देश के अनुसार एक छवि के रूप को दो समान दूरी पर क्षैतिज लाइनों और दो दूरी पर ऊर्ध्वाकार लाइनों के बीच में नौ बराबर भागों में विभाजित करने की कल्पना होती है और महत्वपूर्ण संरचना के तत्वों को इन पंक्तियों या उनके मिलने की जगह के साथ रखा जाना चाहिए। इतिहास। तीसरे का नियम सबसे पहले सत्रह में जॉन थॉमस स्मिथ द्वारा लिखा गया था। अपनी पुस्तक ग्रामीण दृश्यों पर टिप्पणी, यानी रिमार्क्स ऑन रूरल सीनरी में स्मिथ ने एक सत्रह में सर जोशुआ रेनॉल्ड्स की एक कृति को उद्धृत किया है, जिसमें रेनॉल्ड्स के एक चित्र में अंधेरे और प्रकाश के संतुलन की चर्चा है। यह यद्यपि एक सामान्य नियम प्रदान नहीं करता, लेकिन विशेष रूप से एक ऐसी सामान्य विधि के विषय वस्तु में बताता है, जिसका पालन करने से एक समान और एक ही जैसा कार्य करने में सहायता मिलती है। लेंस के चयन का परिचय, एक कैमरे में लेंस और ऑप्टिकल फ़िल्टर। एक Network कैमरे के कई भाग होते हैं। इस प्रस्तुति का उद्देश्य आपको लेंस तथा फिल्टर्स के विषय वस्तु में ज्ञान देने का है, जो इमेज सेंसर या कैमरे के सामने रखे जाते हैं। इमेज सेंसर एक अलग मॉड्यूल या प्रस्तुति में बाद में शामिल किया जाएगा। फिल्टर्स, आईआर फ़िल्टर। प्रकाश एक प्रकार की विकिरण तरंग ऊर्जा है जो कि एक स्पेक्ट्रम में मौजूद है, जिसके केवल एक हिस्से को मानव आँखें देख सकती हैं, जो नीले से लाल के बीच का स्पेक्ट्रम है। नीचे नीला रंग है, जिसे अल्ट्रावायलेट या पराबैंगनी कहते हैं, और ऊपर लाल है, जिसे लाल अवरक्त प्रकाश या इंफ्रारेड कहते हैं। लेंस। एक कैमरे का लेंस, जिसे फोटोग्राफिक लेंस या फोटोग्राफिक ऑब्जेक्टिव के रूप में भी जाना जाता है, एक ऑप्टिकल लेंस या कई लेंसों का एक समूह है, जिन्हें कैमरे के ढांचे में एक विशेष संयोजन या तकनीक से वस्तुओं के चित्र फ़ोटो फ़िल्म पर या अन्य रासायनिक विधि या इलेक्ट्रॉनिक विधि द्वारा एक छवि स्टोर के लिए सक्षम मीडिया पर बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है।
लेंस के प्रकार, उभयावतल या बाइकॉनकेव लेंस, द्विउत्तल या बाइकॉन्वेक्स लेंस, उत्तल अवतल लेंस या convex concave, plano concave lens, plano convex lens, meniscus lens. Laser engineered net shaping या लेंस, इसे लेजर पाउडर फॉर्मिंग भी कहा जाता है। डिपोजिशन हेड के माध्यम से एक उच्च शक्ति लेजर का प्रयोग लेंस की अक्ष के समानांतर लेजर बीम के फोकस पर प्रवाहित करके धातु पाउडर को पिघलाने के लिए किया जाता है। लेजर बीम को आमतौर पर हेड के केंद्र से एक या अधिक लेंस के माध्यम से एक छोटी सी जगह पर केंद्रित किया जाता है। एक्स वाई तालिका यानी एक्स वाई टेबल वस्तु के प्रत्येक परत के निर्माण के लिए रोस्टर विधान में ले जाया जाता है। जैसे जैसे प्रत्येक परत पूरी होती जाती है, हेड को ऊपर ले जाया जाता है। 3D निर्माण प्रौद्योगिकी। ये प्रक्रिया कार्यविधि के अनुसार अन्य 3D निर्माण प्रौद्योगिकियों के समान है, जिसमें परत एडिटिव विधि द्वारा एक ठोस कंपोनेंट बनाया जाता है। लेंस। इस प्रस्तुति का शेष भाग लेंस और लेंस शब्दावली और विभिन्न वस्तुओं के बारे में जिनसे एक लेंस छवि से बना है के विषय वस्तु में होगा। दृष्टि का कोण या एंगल ऑफ़ व्यू। दृष्टि क्षेत्र या दृष्टि का कोण एक विशेष लेंस से दृश्य का वो भाग है जो दिखाई देता है। लेंस जो देखने का एक व्यापक कोण यानी वाइड एंगल प्रदान करता है, उन्हें वाइड एंगल लेंस कहा जाता है। जो लेंस देखने का संकरा कोण प्रदान करते हैं, उन्हें टेलीफोटो लेंस या संक्षेप में टेलीलेंस कहा जाता है। एंगल ऑफ़ व्यू आमतौर पर क्षैतिज, लंबवत या तिरछे मापा जाता है। लेंस, फोकस दूरी। समानांतर इंसिडेंट प्रकाश जिसे एक उत्तल लेंस में भेजा जाता है, ऑप्टिकल अक्ष पर एक बिंदु पर केंद्रित हो जाती है। ये बिंदु लेंस का फोकल बिंदु है, सामान्यतः इमेज सेंसर द्वारा। ऑप्टिकल प्रणाली में मुख्य बिंदु और फोकल बिंदु के बीच की दूरी को फोकस दूरी के रूप में जाना जाता है। एक ही पतले लेंस के लिए फोकस दूरी फोकल बिंदु और लेंस के केंद्र के बीच की दूरी के बराबर होती है। एक लेंस की फोकस दूरी एक निश्चित दूरी पर देखने का अपना कोण निर्धारित करती है। एक छोटे फोकस दूरी के लेंस में वाइड एंगल की विशेषताएँ होती हैं, जबकि लंबी फोकस दूरी के लेंस में एक दूरबीन की विशेषताएँ होती हैं। लेंस फोकस दूरी की गणना। फोकस दूरी की गणना खासकर तभी महत्वपूर्ण है जब एक लेंस निश्चित फोकस दूरी पर प्रयोग कर रहे हैं। जैसे फोकस दूरी निश्चित होती है, वैसे ही दृष्टि का कोण तथा दृष्टि क्षेत्र भी निश्चित होता है।
एक कार्य के लिए यदि लेंस के इष्टतम यानी ऑप्टिमम फोकल लेंथ की लंबाई करनी हो तो आपको निम्नलिखित जानकारी की आवश्यकता होगी। जिस दृश्य को आप देखना चाहते हैं वो आपसे कितनी दूर है? आपके कैमरे में इमेज सेंसर का क्षैतिज आकार, दृश्य की चौड़ाई जिसे आप देखना चाहते हैं। अब आप नीचे दिए गए फॉर्मूला में इन वैल्यूज को लगाएँ। F D गुणा आई बटा डब्ल्यू के बराबर है, जहाँ F lens की फोकस दूरी है, D दृश्य से दूरी है, I image sensor की चौड़ाई है मिलीमीटर में, W दृश्य की चौड़ाई है। मापन की किसी भी इकाई को लागू किया जा सकता है यदि इसे समान रूप से हर पैरामीटर के लिए प्रयोग किया गया हो। लेंसेस डेप्थ ऑफ फील्ड। एक लेंस की फोकस रिंग आमतौर पर इस प्रकार समायोजित की जाती है जिससे दृश्य के भीतर जिस वस्तु को देखना है वह वस्तु साफ दिखाई दे। एक निश्चित बिंदु तक इस सामंजस्य के सामने और इसके पीछे के वस्तु फोकस में होते हैं। इस फोकस जोन को डेप्थ ऑफ फील्ड के रूप में जाना जाता है। जैसे जैसे वस्तुएँ डेप्थ ऑफ फील्ड से बाहर होती जाती हैं, डेप्थ ऑफ फील्ड या तो लेंस से दूर या उसके करीब उनका फोकस खराब हो जाता है। लेंसेस अपर्चर। लेंस के कारण एक अन्य महत्वपूर्ण कारक जो चित्र को प्रभावित करता है लेंस अपर्चर या लेंस ओपनिंग है। यह लेंस के प्रकाश एकत्रित करने की क्षमता को मापता है। लेंसेस लेंस आइरिस। प्रकाश की मात्रा जो इमेज सेंसर पर पड़ती है अनुकूलतम प्रदर्शन के लिए एक निश्चित सीमा के भीतर होनी चाहिए। बहुत अधिक प्रकाश से चित्र ओवर एक्सपोज्ड हो जाता है या धुल जाता है। बहुत कम प्रकाश होने पर बनने वाली छवि या दृश्य बहुत काला हो जाता है, जिससे कई भागों के विस्तृत वर्णन नहीं मिल पाते हैं। लेंस आइरिस प्रकाश सेंसर पर पड़ने वाली मात्रा को नियंत्रित करने के लिए प्रयोग किया जाता है। लेंस निश्चित मैनुअल रूप से समायोज्य या ऑटोमेटिक आइरिस शामिल कर सकते हैं। लेंसेस लेंस के तत्व। लेंस पारंपरिक रूप से एक गोले के आर्क के आकार यानी गोलाकार लेंस के होते हैं, जिसके कारण चित्र किनारों पर खराब हो जाता है तथा इसकी प्रकाश एकत्रित करने की क्षमता कम हो जाती है। एक लेंस के किनारे कम घुमावदार होने के कारण एक गोलाकार लेंस सटीक छवि के लिए एक बड़े क्षेत्र को प्रदान करता है और प्रकाश की एक बड़ी मात्रा के प्रवेश की अनुमति देता है। एक गोलाकार लेंस इसलिए विरूपण को कम करने और कम प्रकाश के स्तर पर संचालित करने के लिए कैमरों को अनुमति देता है। लेंसेस माउंट मानक या स्टैंडर्ड।
सीसीटीवी लेंस के लिए दो सबसे आम माउंट मानकों को सी और सीएस माउंट कहा जाता है। लेंसेस सेंसर पर निर्भरता। इमेज सेंसर विभिन्न साइज़ में मापा जाता है, जैसे एक बटा चार, एक बटा तीन, एक बटा दो, दो बटा तीन और एक इंच के रूप में। ये सीसीडी की विकर्ण लंबाई नहीं है। ये वास्तव में 1950 के वीडियोकॉन ट्यूबों के समय के साइजिंग मानक हैं। लेंसेज के प्रकार, wide angle. Wide angle lens का देखने का दायरा बड़ा होता है, जो एक बड़ा दृश्य प्रदान करते हैं। टेलीफोटो लेंस। टेलीफोटो लेंस शब्द का प्रयोग एक उच्च फोकल संख्या दूरी के लेंस का वर्णन करने के लिए होता है, जो मानव आँखों के द्वारा उत्पन्न छवि से अधिक बड़ी छवि बनाने की क्षमता रखते हैं। वे आमतौर पर तब प्रयोग होते हैं जब देखने वाली वस्तु या तो छोटी हो या कैमरे से दूर हो। लेंसेज के प्रकार varifocal. Varifocal lens fixed focus lens की तुलना में अधिक महँगे हैं, परंतु वे उपयोग, सेटअप और परिवर्तन के लिए आसान हैं। यदि एक लेंस की फोकस दूरी और इसलिए एंगल ऑफ़ व्यू बदलने की सुविधा हो तो एक दृश्य के सही व्यू को प्राप्त करना बहुत सरल है। Zoom lens. Zoom lens variable focus दूरी से एक कदम आगे हैं और सबसे अधिक कार्यक्षमता प्रदान करते हैं। उनकी फोकस दूरी और फील्ड ऑफ़ व्यू उनकी पूरी रेंज में फोकस बनाए रखते हुए लगातार समायोजित की जा सकती है। वे अक्सर मोटर चालित होते हैं और रिमोट कंट्रोल द्वारा चलाए जा सकते हैं तथा दृश्य के महत्वपूर्ण क्षेत्रों की जाँच करने के लिए ऑपरेटर द्वारा प्रयोग किए जाते हैं। जूम रेशियो शब्द का प्रयोग जूम लेंस की क्षमता का वर्णन करने के लिए अक्सर प्रयोग किया जाता है, जबकि यह एक जूम लेंस के शुरू होने की फोकस दूरी, वाइड तथा समाप्त होने की फोकस दूरी टेलीफोटो का अनुपात है। एक 10x जूम वाइड एन से छवि को 10 गुना बड़ा दिखाएगा। उदाहरण, एक 10x जूम लेंस 8 mm से 80 mm, 12 mm से 120 mm। विशेष लेंसेज फिश आई। अत्यंत वाइड एंगल लेंस को फिश आई लेंस कहा जाता है। वे महँगे हैं क्योंकि सामने का लेंस काफ़ी बड़ा होता है। लेंस पॉलिश किए हुए होते हैं। इस तरह के एक बड़े सतह की ठीक करना काफ़ी मुश्किल है। विशेष लेंसेज पिनहोल।
पिनहोल लेंस मुख्य रूप से गुप्त निगरानी के लिए उपयोग किए जाते हैं। उनमें सामने एक बहुत छोटा छिद्र एक से तीन एम mm का होता है, जिससे उन्हें बहुत छोटे छेद के पीछे माउंट किया जा सकता है और उन्हें ढूंढना लगभग नामुमकिन है। सीधे और कोणीय मॉडल विभिन्न माउंटिंग अवस्थाओं को आसान बनाने के लिए उपलब्ध हैं। सामने के भाग में छोटे छेद के कारण पिनहोल लेंस पारंपरिक लेंस की तुलना में अधिक प्रकाश इकट्ठा नहीं कर सकते, इसलिए उनके उपयोग के लिए निश्चित है कि दृश्य में रोशनी आवश्यकता से बेहतर हो।